ये एपिसोड मेरी World War II की एक जो पूरी सीरीज है, World War II from beginning to end, उस पूरी सीरीज का एपिसोड नंबर 14 है। इसके पिछले एपिसोड में हमने बात की कि कैसे जर्मनी का कैसे पूरे Europe पे दबदबा बढ़ता जा रहा था, पर जब फाइनली उन्होंने ब्रिटेन पे अटैक करने की कोशिश की, ऑपरेशन सी लायन को स्टार्ट करने की कोशिश की, तो ब्रिटेन ने, उनकी एयरफोर्स ने जर्मनी के एडवांस को रोक लिया और जर्मनी ब्रिटेन के ऊपर अपना दबदबा नहीं कायम कर पाई और वहां पहली बार जर्मनी को एक सेटबैक का सामना करना पड़ा था। तो इस प्रकार अब संपूर्ण Europe में ज्यादातर कंट्रीज या जर्मनी से हार चुकी थी या जर्मनी के साथ हो चुकी थी। सिर्फ अब ब्रिटेन ही इंपॉर्टेंट बड़ा कंट्री बचा था जो अभी तक हारा नहीं था और जर्मनी के साथ भी नहीं था। तो इस प्रकार जब जर्मनी की जो जीत है वो Europe में ऑलमोस्ट पूरी हो गई, तो उसके बाद इटली ने अपना रुख किया अफ्रीका की तरफ, क्योंकि अफ्रीका में इटालियन कॉलोनीज थी, ब्रिटिश कॉलोनीज थी, फ्रेंच कॉलोनीज थी, और इसी वजह से अल्टीमेटली जर्मनी भी अफ्रीकन थिएटर ऑफ वॉर में उतर गया। और इसी अफ्रीकन थिएटर के बारे में इस वीडियो में हम बात करेंगे। कहानी शुरू होती है एक नहर से, एक ऐसी नहर जो मेडिटेरेनियन सी और नीचे रेड सी को जोड़ती है। इस नहर का नाम था सुएज नहर या फिर Suez Canal. Suez Canal की ब्रिटेन के लिए बहुत बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंस थी, क्योंकि ये Suez Canal ही थी जो ब्रिटेन को उसके पूरे एम्पायर के साथ, स्पेशली जो ईस्ट साइड में उसका एम्पायर था, मिडिल ईस्टर्न कंट्रीज और नीचे इंडिया, ये इतना बड़ा जो उसका एम्पायर था उसको पूरे को कनेक्ट किया था Suez Canal ने ब्रिटेन के साथ। तो अब जब ब्रिटेन सेकेंड वर्ल्ड वॉर में पूरी तरह उलझ चुका था, तो उनके लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हो गया था कि उनको जो रॉ मटेरियल मिल रहा है, स्पेशली ऑयल, वो उनको लगातार मिलता रहे, और वो उनको मिलता था कहां? मिडिल ईस्टर्न कंट्रीज से, और वो वहां तक पहुंचते थे Suez Canal से ही। तो अगर Suez Canal उनके हाथ से निकल गई तो उनको ऑयल नहीं मिल पाएगा, और उनका जो इतना इंडियन एम्पायर पे जो कंट्रोल है, वहां से उनको इतना रॉ मटेरियल मिलता है, वो कुछ नहीं मिल पाएगा वहां से। इसीलिए ब्रिटेन के लिए, उनके पूरे एम्पायर के लिए Suez Canal पे पकड़ बनाए रखना बहुत जरूरी था। और इसीलिए इटली और जर्मनी भी बात जानते थे कि जो इतना बड़ा ब्रिटिश एम्पायर है उसकी गर्दन जो है वो Suez Canal है। अगर ये गर्दन हाथ में आ गई तो ब्रिटिश एम्पायर चुटकियों में गिर जाएगा और ब्रिटेन भी सेकेंड वर्ल्ड वॉर में हार जाएगा। और ये बात सिर्फ सेकेंड वर्ल्ड वॉर की नहीं है, ब्रिटेन के लिए हमेशा से Suez Canal की बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंस थी। तो इसीलिए वो चाहते थे कि जो मेडिटेरेनियन का रीजन है वहां पे उनकी नेवल डोमिनेंस बनी रहे, वहां पे उनकी नेवी का दबदबा बना रहे। तो जब मुसोलिनी ने पावर में आके सेकेंड वर्ल्ड वॉर के पहले अपनी नेवी को स्ट्रॉन्ग किया, तो उन्होंने अपनी मेडिटेरेनियन फ्लीट को बहुत ज्यादा मजबूत कर लिया। तो अब ब्रिटिश लोग सोच में पड़ गए। वो लोग ये सोच रहे थे कि अगर तो इटली न्यूट्रल रहा लड़ाई के दौरान तो उनको कोई टेंशन नहीं है, मेडिटेरेनियन में उन लोग की पावर बरकरार रहेगी। परंतु अगर इटली ने एक्सिस साइड को ज्वाइन कर लिया, जर्मनी के साथ एलाय बन गए वो लोग, तब ब्रिटेन को यहाँ पे प्रॉब्लम हो जाएगी। अब ब्रिटेन के साथ ब्रिटेन और फ्रांस ये मेडिटेरेनियन को कंट्रोल करते थे, बट जब जर्मनी ने फ्रांस को भी हरा दिया, अब पूरी तरह मेडिटेरेनियन पे अपना कब्जा बनाए रखने के लिए, अपनी ताकत बनाए रखने की ज़िम्मेदारी सिर्फ़ ब्रिटिश लोगों के पास आ गई और वहाँ दूसरी तरफ़ इटालियन फ्लीट, और अब जो फ्रेंच फ्लीट थी वो भी जर्मनी के कंट्रोल में थी, वो भी उनके कंट्रोल में आ गई। तो अब ब्रिटिश लोग डर गए। इसीलिए विंस्टन चर्चिल ने एक ऑपरेशन कैटापुल्ट किया था। उन्होंने कहा था फ्रेंच शिप्स को कि या तो तुम अपनी शिप्स हमको दे दो या फिर वहीं पे पोर्ट पे अपनी शिप्स को स्कैटल कर दो, डुबा दो। ये शिप्स, फ्रेंच शिप्स हमको नुकसान नहीं पहुंचानी चाहिए मेडिटेरेनियन के रीजन में। जब फ्रेंच लोगों ने इस बात को नहीं माना, इस प्रस्ताव को ठुकरा दिया, तो ब्रिटिश नेवी ने फ्रेंच शिप्स के ऊपर हमला कर दिया, उनके एलाइज पे उन्होंने हमला कर दिया। ये ऑपरेशन कैटापुल्ट के ऊपर मैंने एक अलग से वीडियो बनाया है, उसका लिंक मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगा। मेडिटेरेनियन में 1939 जून के टाइम ये इटालियन फ्लीट जो थी वो बहुत स्ट्रॉन्ग पोजीशन में थी। अगर नंबर्स की बात करें तो मेडिटेरेनियन के रीजन में जो इटालियन फ्लीट थी उनकी संख्या थी 183 कॉम्बैट शिप्स और इसके कंपैरिजन में ब्रिटिश शिप्स केवल 45 थी। अगर सबमरीन्स की बात करें तो इस रीजन में इटली के पास थी 108 सबमरीन्स और ब्रिटेन के पास थी केवल 12। एयरफोर्स में ब्रिटेन की हालत बेहतर थी, उनके पास इस रीजन में कुल मिला के लगभग 313 एयरक्राफ्ट थे और इटली के पास थे 205। ये जो Suez Canal है, अगर इसको आप मैप में देखें तो इजिप्ट से एकदम लगा हुआ है। इजिप्ट में दरअसल यूके के फोर्सेस की प्रेजेंस थी। इजिप्ट के लोगों को ये लग रहा था कि यहाँ पे उनके जो बिल्कुल पड़ोस में एक देश है लिबिया, वो इटालियन कॉलोनी था, यानी इटालियन लोग उस देश को कंट्रोल करते थे। तो इजिप्ट लोगों को लग रहा था कि यहाँ पे इतनी इटालियन प्रेजेंस बढ़ रही है तो कहीं हमला ना कर दे इजिप्ट के ऊपर। इसीलिए उन्होंने ब्रिटेन को बोला कि ठीक है, अपनी आप और फोर्सेस यहाँ पे डाल दो हमारे कंट्री में, इजिप्ट में। तो इस तरह से एक तरफ़ इजिप्ट में लगभग एक लाख ब्रिटिश फौजी थे, ब्रिटिश एम्पायर के फौजी, और दूसरी तरफ़ लिबिया में लगभग ढाई लाख इटालियन सोल्जर्स थे। और ये दोनों बिल्कुल आमने सामने थे लिबिया और इजिप्ट के बॉर्डर के पास। ये जो दोनों कंट्रीज़ के बीच में जो बॉर्डर का रीजन था, ये बड़ा सा एक मरुस्थल था, बड़ा रेगिस्तान था। इसको द वेस्टर्न डेजर्ट कहते थे। इसमें पूरे लंबे से रेगिस्तान के स्ट्रेच में कहीं पानी नहीं था, कोई वेजिटेशन नहीं था, लंबी ज़मीन, रेगिस्तान। और इसीलिए एक जर्मन कमांडर ने कहा था कि ये जो पूरा ये जो बैटल फ़ील्ड है, ये एक टैक्टिशियन के लिए एक पैराडाइज है, स्वर्ग की तरह, और एक लॉजिस्टिशियन के लिए एकदम नर्क। जब 1940 में फ्रांस के ऊपर हमला किया था जर्मनी ने और लगभग छह हफ्तों में पेरिस पर उन्होंने कब्जा कर लिया था, तो उस समय बिल्कुल लास्ट मोमेंट पे इटली ने भी फ्रांस और यूके पे हमला कर दिया। तो इसलिए अब Libyan और इजिप्शियन बॉर्डर के बीच में जो रीजन था, वहाँ पे भी इन दोनों देशों में अब वॉर डिक्लेयर हो गया था, क्योंकि एक तरफ़ इजिप्ट में ब्रिटिश फौजी थे और इटली के लिबिया में इटालियन फौजी थे। सितंबर 13 साल 1940 को लिबिया में जो इटालियन कमांडर थे, उनका नाम था मार्शल ग्राजियानी, उन्होंने अपना अटैक शुरू कर दिया और लिबिया और इजिप्ट के बॉर्डर को क्रॉस करके वो इजिप्ट में घुस गए। अब इजिप्ट के अंदर जो ब्रिटिश फोर्सेस थी, उनको रीइंफोर्समेंट नहीं मिल रहा था। क्यों? क्योंकि ब्रिटेन अपने आप वहाँ बैटल ऑफ़ ब्रिटेन से जूझ रहा था, वहाँ पे जर्मनी की एयरफोर्स पे हमला कर रही थी, तो उसमें बिज़ी थे। उसके अलावा ब्रिटेन ने अपना बहुत सारा हैवी इक्विपमेंट, अपना बहुत वेपनरी उन्होंने डनकर्क में छोड़ दी थी जब वो इवैक्यूएट कर रहे थे तो। तो इसलिए उन्होंने कहा कि चलो ठीक है, ये इन्होंने बॉर्डर क्रॉस करके अंदर आ गए, बट उन्होंने काउंटर अटैक नहीं किया। और इटालियन कमांडर भी सिर्फ़ सिडी बनानी तक आते आते वहाँ पे आके वो रुक गए, उसके आगे उन्होंने अपना अटैक कंटिन्यू नहीं किया, क्योंकि वो जानते थे कि उनकी फोर्सेस उतनी स्ट्रांग नहीं है, अगर वो फुल ब्लोन अटैक करेंगे ब्रिटिश फोर्सेस के ऊपर तो शायद उनका अटैक फेल हो जाए, इसलिए वो सिडी बनानी पे आके रुक गए। 1940 में एंड में, अक्टूबर के एंड तक आते आते जब ये धीरे धीरे साबित होने लग गया कि बैटल ऑफ़ ब्रिटेन में जो ब्रिटेन की हवाओं में हो रहा था ब्रिटेन और जर्मनी के बीच में, उस लड़ाई में की जीत ऑलमोस्ट पूरी होने लग गई, तब उन्होंने रुख किया इस तरफ़, यानी इजिप्ट की तरफ़। और उन्होंने यहाँ पे जो उनकी ब्रिटिश फोर्सेस थी उनको रीइंफोर्स करने के लिए ब्रिटिश ने अपने पूरे अंपायर से, यानी इंडिया, न्यूजीलैंड, ऑस्ट्रेलिया और कनाडा, इस पूरे अंपायर से फौजियों को भर भर के इजिप्ट में भेजा, यहाँ पे इटालियन लोगों पे काउंटर अटैक करने के लिए। तो जब ब्रिटिश काउंटर अटैक शुरू हुआ तो पहले तो उन्होंने ये सारी इटालियन फोर्सेस को इजिप्ट से बाहर निकाला, बॉर्डर से पीछे धकेला, उसके बाद वो घुस गए लिबिया के अंदर और आगे आगे चलते गए चलते गए, टोब्रुक को उन्होंने कैप्चर किया और उसके आगे चलते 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 गए चलते गए और बेडा फॉर्म में फाइनली आके उन्होंने ये पूरी इटालियन फोर्सेस को उन्होंने सराउंड कर लिया। और इस प्रकार ब्रिटिश काउंटर अटैक पूरी तरह सक्सेसफुल हुआ और ये ब्रिटिश लोगों के लिए, उनके कमांडर्स के लिए और स्पेशली विंस्टन चर्चिल के लिए बहुत बड़ी जीत थी। उनके देश में इस बात को कहने के लिए कोई बात हो गई कि हाँ ठीक है, उन्होंने इतनी बड़ी फोर्स को इतनी तेज़ी से हमला करके एकदम पीछे धकेल दिया अफ्रीका में। जब हिटलर ने देखा कि अफ्रीका में इतना स्ट्रॉन्ग काउंटर अटैक किया है ब्रिटिश फोर्सेस ने और इटालियन फोर्सेस पूरी तरह कंफ्यूज हो गई हैं, डिसरे में है, तो हिटलर ने सोचा कि यहाँ कुछ तो करना पड़ेगा। तो इसीलिए इटालियन फोर्सेस को सपोर्ट करने के लिए हिटलर ने अपनी तरफ़ से थर्टी थाउज़ेंड ट्रूप्स, उसके अलावा कुछ आर्मर्ड फोर्सेस और उनको सबको लीड करने के लिए एक कमांडर को भेजा। इस कमांडर ने अपना हुनर, अपना स्किल प्रूव किया था पोलैंड के इन्वेजन के दौरान और उसके बाद फ्रांस के इन्वेजन के दौरान। इसने आर्मर्ड वॉरफेयर पे एक बहुत फेमस बुक भी लिखी थी और इस सब के अलावा इस बंदे ने हिटलर की जो सिक्योरिटी डिटेल थी उसको भी लीड किया था। ये कमांडर सिर्फ़ African campaign में नहीं, पूरे World War II में और उसके अलावा पूरी ह्यूमन हिस्ट्री में जितनी भी मिलिट्री बैटल्स हुई हैं उन सारी बैटल्स में one of the finest military commanders बन के सामने आया। I am sure आप अभी तक समझ चुके हैं कि मैं किसकी बात कर रहा हूं, जनरल Erwin Rommel. Rommel का नाम मिलिट्री हिस्ट्री में हमेशा के लिए अमर रहेगा, क्योंकि ये एक ऐसे कमांडर थे जो अपने इंट्यूशन के लिए जाने जाते थे, अपने डिसाइसिवनेस के लिए जाने जाते थे। इनके सुप्रीम, इनके जो ऊपर सीनियर कमांडर्स होते थे, उनको कहते थे कि यार डिफेंसिव रहना, बस रिकॉन करना, बट ये अटैक करते थे और इतना तेजी से अटैक करते थे कि सामने वाली फोर्सेस बिल्कुल कंफ्यूज हो जाती थी। और इसी वजह से, इसी उम्मीद के साथ हिटलर ने रोमल को वहां पे भेजा कि यार इटालियन फोर्सेस तो पूरी तरह पीछे आ गई हैं, अब तुम उससे पीछे मत आने देना, डिफेंड करना। बट रोमल तो फिर रोमल था, उसका कुछ अलग ही कुछ उद्देश्य था। तो इस प्रकार Erwin Rommel 12 फरवरी साल 1941 में अफ्रीका में पहुंच गए और उन्होंने अफ्रीका कोर की कमान अपने हाथ में ले ली। अफ्रीका में आने के कुछ ही दिनों के अंदर रोमल ने देख लिया कि एल अगीला में कितनी वीक पोजीशन है ब्रिटिश फोर्सेस की, इसीलिए उसने काउंटर अटैक किया और तुरंत वहां से उनको पीछे धकेल दिया और फिर पीछे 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 जाने लगे। तो इस प्रकार अब British forces east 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 की तरफ बढ़ने लगी और रोमल आगे बढ़ रहा था। अप्रैल 10 साल 1941 में जब वो टोब्रुक के पास पहुंचे तो उन्होंने वहां देखा कि यहाँ पे अच्छा डिफेंस है और यहाँ पे जो ब्रिटिश कॉमनवेल्थ फोर्सेस हैं, ऑस्ट्रेलियंस थे वहां पे, उन्होंने बहुत अच्छा डिफेंस बना के रखा है। तो रोमल इस बात के लिए फेमस थे कि कभी भी वो रुक के अटैक नहीं करते थे, वो हमेशा आगे बढ़ते थे। तो उन्होंने वहां पे एक सिर्फ सीज फोर्स छोड़ दी कि यहाँ पे घेराव कर लो टोब्रुक का, और वो आगे बढ़ते चले गए। बट ये डिसीजन उन्होंने बाद में रिग्रेट किया, क्योंकि बहुत समय तक भी टोब्रुक का जो रीजन था उस रीजन को कैप्चर नहीं कर पाई अफ्रीका को। तो इस प्रकार रोमल आगे बढ़ते जा रहे थे और ब्रिटिश फोर्सेस पीछे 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 आ रही थी और फाइनली वो Libyan इजिप्शियन बॉर्डर पे आके रुक गए। और फिर वही हुआ जो फ्रांस की कैंपेन में हुआ था। इतना तेजी से आगे बढ़ गए थे रोमल कि उनकी जो सप्लाई लाइंस थी वो बहुत वीक हो गई थी और काउंटर अटैक के लिए वर्नरेबल हो गई थी। उनके पास उतनी सप्लाईज ही नहीं थी, इसलिए वो बॉर्डर पे आके रुक गए और उन्होंने सोचा ठीक है अब वापस रीइंफोर्स करते हैं। जो विंस्टन चर्चिल ने देखा कि रोमल इतना आगे आ गया है और वापस उसकी सप्लाई लाइंस वीक हो चुकी हैं, तो विंस्टन चर्चिल ने अपने ब्रिटिश कमांडर को बोला, उसका नाम था वेवल, उसको बोला कि काउंटर अटैक कर, अभी तो रोमल को हरा सकता है। तो ऑपरेशन ब्रेविटी लॉन्च किया गया, बट रोमल ने बहुत स्ट्रांगली डिफेंड किया अपनी पोजीशन को और ये ब्रिटिश ब्रेक थ्रू सक्सेसफुल नहीं हो पाया। रोमल ये बात समझ चुके थे कि अब वो आगे नहीं बढ़ सकते जब तक वो रीइंफोर्स नहीं होते, क्योंकि उनकी पोजीशन एक्चुअली बहुत वीक हो चुकी है। इसीलिए वो हेल्फया पास इस रीजन में गए और वहां पे उन्होंने अपनी डिफेंसिव पोजीशंस खोद ली, वहां वो लोग बैठ गए। और यहाँ पे रोमल ने जो एंटी एयरक्राफ्ट गन्स थी, ऐसी गन्स जिनको आप एयरक्राफ्ट को शूट करने के लिए यूज करते हो, उन गन्स को यहाँ इंस्टॉल कर दिया जमीन पे, इस पूरी पोजीशन को स्ट्रांग बनाने के लिए। इस बार ब्रिटिश कमांडर वेवल ने वापस काउंटर अटैक किया, रोमल के ऊपर फ्रंटल असॉल्ट किया, बट ये अटैक भी 15 से 17 जून के बीच में हुआ था, ऑपरेशन बैटल एक्स। ये अटैक भी सक्सेसफुल नहीं हुआ और जो टोब्रुक पे जो सीज थी ये जर्मन फोर्सेस की, अफ्रीका कोर की, उस सीज को वो हटा नहीं पाए ब्रिटिश फोर्सेस, और इस प्रकार एक और जीत रोमल के हाथ में आई। ब्रिटिश फोर्सेस रोमल की अफ्रीका कोर को हरा नहीं पा रही थी, इस बात से चर्चिल बहुत फ्रस्ट्रेट हो रहा था, इसीलिए उसने ब्रिटिश कमांडर वेवल को हटा दिया और एक नए कमांडर ऑशिनलेक को उसने पोजीशन पे डाला और उसको बोला कि यार तू किसी तरह से रोमल को हरा, उसको पीछे धकेल।
तो एक और ऑपरेशन क्रूसेडर लॉन्च किया गया। ये नवंबर के महीने में लॉन्च किया गया था 1941 में। इसका पर्पस ये था कि टोब्रुक में जो सीज है, उस सीज को तोड़ा जाए और रोमल को पीछे धकेला जाए। अब रोमल के पास सप्लाईज नहीं थी और वो जानते थे कि वो बहुत वल्नरेबल पोजीशन में है, इसीलिए वो इस अटैक के बाद वो पीछे आए, उन्होंने रिट्रीट किया। रिट्रीट करके रोमल अफ्रीका कोर के साथ एल अगीला में पहुँच गए। और जनवरी 1942 में जब रोमल की सप्लाई लाइंस इंप्रूव हुई, उनको रीइंफोर्स किया गया, तो वापस रोमल काउंटर अटैक पे आ गए। एक बार फिर रोमल ने ईस्ट डायरेक्शन में आगे बढ़ना शुरू किया और फरवरी चार तक आते आते गजाला को उन्होंने कैप्चर कर लिया। रोमल लगातार आगे बढ़ रहे थे, इसीलिए जून 15 को वापस वो पहुँच गए टोब्रुक में। ध्यान रखिए, जब पिछली बार रोमल टोब्रुक में पहुँचे थे तो उन्होंने उसको कैप्चर नहीं किया था, वहाँ पे एक सीज डाल के घेराव करके आगे बढ़ गए थे। बट रोमल ने इस बार वो गलती नहीं की। इस बार उन्होंने अटैक किया टोब्रुक के ऊपर और छह दिन के अंदर जून 21 को टोब्रुक में जो ब्रिटिश फोर्सेस थी उन्होंने सरेंडर कर दिया। और इसी इंसिडेंट के बाद, यानी टोब्रुक की लड़ाई के बाद जब अफ्रीका कोर की जीत हुई, इसके बाद रोमल का एक नया नाम पड़ गया, the desert fox. उसका रीजन ये था कि रोमल की ऐसी रेपुटेशन बन चुकी थी कि जब वो चाहता है, जिस जगह को वो चाहता है वहाँ पे वो कैप्चर कर लेता है, और जब चाहे वो अटैक करता है, कभी रिट्रीट करता है, किसी को पता ही नहीं चलता है कि नेक्स्ट स्टेप क्या होने वाला है रोमल का। सिर्फ रोमल ही रोमल को हरा सकता है और इस रेपुटेशन की वजह से desert fox का उसका नाम पड़ गया। और सिर्फ जर्मनी में ही नहीं, इटालियन फोर्सेस में और यहाँ तक कि ब्रिटिश फोर्सेस में भी रोमल की एक रेपुटेशन बन गई और लोग उसको रिस्पेक्ट करने लग गए। और उसकी ऐसी रेपुटेशन बन गई कि रोमल एक वंडर मैन है, सुपरमैन है। अगर उसने किसी जगह को डिसाइड कर लिया कि अटैक करना है तो उस जगह को वो जीत ही लेगा। उसके बाद रोमल जैसा पहले कर रहा था, ईस्ट में आगे बढ़ता चला गया, इजिप्शियन बॉर्डर के अंदर आगे जाते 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 एल एलामेन तक वो पहुँच गया और अब वो Suez Canal के स्ट्राइकिंग डिस्टेंस में आ गया था। लोग लगने लग गया था कि अब किसी भी मोमेंट पे Suez Canal पे हमला करके उस रीजन को भी रोमल कैप्चर कर लेगा और Suez Canal पे जो ब्रिटिश पकड़ है वो खत्म। एल एलामेन के पास आके पहुँच के रोमल रुक गया, क्योंकि यहाँ पे ब्रिटिश कमांडर जो थे वो बहुत स्ट्रांग पोजीशन में थे। उन्होंने डिसाइड किया था कि कुछ भी हो जाए हम यहाँ से रिट्रीट नहीं कर सकते, क्योंकि अगर यहाँ हमारी पकड़ गई तो Suez Canal हमारे हाथ से निकल जाएगी। और यहाँ पे एक और बात हुई थी, जब टोब्रुक में रोमल की जीत हुई थी तो वो न्यूज जब चर्चिल को मिली तो चर्चिल उस समय एक्चुअली अमेरिका में थे और रूजवेल्ट के साथ एक मीटिंग में थे। वहाँ उसको जब न्यूज मिली तो उसने तुरंत ये रूजवेल्ट को बताया, और रूजवेल्ट, ये बात 1942 की है तो ऑलरेडी अमेरिका लड़ाई में आ चुका था। तो तुरंत रूजवेल्ट ने कहा कि ठीक है, हम आपकी हेल्प करेंगे Africa campaign में। और इसी समय रूजवेल्ट ने चर्चिल को यह वादा किया कि वो अपने 300 शर्मन टैंक्स और उसके अलावा 100 प्रोपेल्ड गन्स देगा African campaign में ब्रिटिश फोर्सेस की हेल्प करने के लिए और रोमल को रोकने के लिए। बट अब रोमल भी जानता था कि एल एलामेन में ब्रिटिश फोर्सेस बहुत स्ट्रांग है, पर अगर उसने एल अलमेन में कैप्चर नहीं किया, उनको नहीं हराया, तो वो Suez Canal तक नहीं पहुंच सकता। तो इसके बाद रोमल ने क्या किया, इसके बारे में हम नेक्स्ट एपिसोड में बात करेंगे। ये जो नेक्स्ट एपिसोड है उसका लिंक मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। और उसके अलावा अगर आप ये पूरे African campaign के बारे में और डिटेल में पढ़ना चाहते हैं, जो इंडिविजुअल बैटल्स हुए थे, कभी रोमल आगे हो रहा था, कभी ब्रिटिश फोर्सेस, जो टू एंड फ्रो चल रहा था अफ्रीका में, इन सब के बारे में जो एक एक इंडिविजुअल बैटल्स हुई थी उन सब के बारे में एक बहुत कमाल की बुक है, उसका लिंक भी मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। पूरे African campaign में रोमल the desert fox की जो रेपुटेशन थी वो आसमान तक पहुंच गई थी, और इसीलिए एलाइड फोर्सेस को लग रहा था कि जब तक रोमल अफ्रीका कोर को और जर्मन इटालियन फोर्सेस को लीड कर रहा है तब तक उनको हरा नहीं सकते। इसीलिए उन्होंने हर तरह से रोमल को एलिमिनेट करने की कोशिश की। एक बार उन्होंने उसको असैसिनेट करने की भी कोशिश की, बट वो भी अनसक्सेसफुल हुआ। African campaign के दौरान ही रोमल को प्रमोशन मिल गया था और वो बन गए थे फील्ड मार्शल Erwin Rommel. और इस पूरी लड़ाई के बाद सिर्फ इस African campaign में ही नहीं, जैसे मैंने पहले कहा, पूरे वर्ल्ड वॉर में और आज तक जितने भी टैंक वॉरफेयर की बात करते हैं हम, जब भी बात करते हैं तो Erwin Rommel का नाम हमेशा आता है। ऐसी इस बंदे ने रेपुटेशन बना ली थी। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो मेरे चैनल Jigyasium को सब्सक्राइब जरूर करें।